नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel PFP में। आज हम लार्सन एंड टुब्रो यानी कि L&T के बारे में बात करने वाले हैं, जहां पर न्यूज़ फ्लो तो पॉजिटिव है, कंपनी को ऑर्डर्स मिल रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद शेयर प्राइस में हमें गिरावट दिखाई दे रही है। तो गिरावट के पीछे का रीजन क्या है उसे समझने की कोशिश करेंगे और हमारी रणनीति क्या होनी चाहिए, क्या खरीदना चाहिए, वेट करना चाहिए या फिर बेचने के बारे में सोचना चाहिए, इसके बारे में पूरी चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। कुछ बेहतर जानना चाहते हैं, कुछ बेहतर सीखना चाहते हैं, स्विंग ट्रेडिंग के रिकमेंडेशन पाना चाहते हैं तो एज अ मेंबर हमें ज्वाइन करने के बारे में सोच सकते हैं। सबसे पहले पॉजिटिव न्यूज़ के बारे में बात कर लेते हैं। L&T अलग अलग सेगमेंट्स में कामकाज करता है, जैसे कि power transmission, distribution, transportation, infrastructure, building और फैक्ट्री बिजनेस। और इस सेगमेंट में काफी बड़े बड़े ऑर्डर भी मिल रहे हैं कंपनी को। कंपनी ने खुद बताया कि हजार करोड़ से करके ढाई हजार करोड़ की रेंज में अलग अलग सिग्निफिकेंट ऑर्डर्स मिले हैं कंपनी को। तो बिजनेस तो काफी अच्छा परफॉर्म करता हुआ नजर आता है। राजस्थान में एक सीमेंट मैन्युफैक्चरर ने एक ब्राउनफील्ड सीमेंट प्लांट को मैन्युफैक्चर करने के लिए, कंस्ट्रक्ट करने के लिए कंपनी को कहा है, तो ये भी पॉजिटिव बात है। पावर ट्रांसमिशन बिजनेस यहां पर बढ़ता हुआ नजर आता है। दुबई में दो सब स्टेशन बनाने का ऑर्डर मिला है, तो ये भी काफी अच्छी बात हमें दिखाई दे रही है। बिजनेस हमें सुधरता हुआ नजर आता है और उनका जो रेलवे स्ट्रेटेजिक बिजनेस यूनिट है वहां पर भी काफी अच्छा कामकाज चल रहा है। कोर यानी कि central organisation for railway electrification से एक ऑर्डर मिला है कंपनी को, जहां पर power supply, overhead electrification, telecommunication, signal signalling of railway lines, ऐसा सब कामकाज मिल रहा है। तो ये सेगमेंट भी काफी अच्छा करता हुआ नजर आता है। इसके अलावा जो L&T का हैवी इंजीनियरिंग वाला सेगमेंट है वहां पर भी सिचुएशन सुधरती हुई नजर आ रही है। अलग अलग क्लाइंट से कंपनी को business ranging from nuclear, refinery, petrochemicals, oil and gas segments, यहां से भी काफी अच्छा बिजनेस निकलता हुआ नजर आता है। तो इसके जो अलग अलग सेगमेंट्स हैं अब सबके सब अच्छे परफॉर्म करते हुए नजर आ रहे हैं। तो पॉजिटिव न्यूज फ्लो तो बना हुआ है, उसके बावजूद शेयर प्राइस में हमें गिरावट दिखाई दे रही है। उसका जो एक रीजन है वो ये है कि फिलहाल कोविड नाइनटीन के केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं, जिसके कारण माइग्रेंट वर्कर्स सिटीज छोड़ते हुए नजर आते हैं। ऑफकोर्स L&T जैसी बड़ी कंपनी के पास तो माइग्रेंट्स की कमी नहीं होती और ये जो माइग्रेंट वर्कर्स भी जा रहे हैं उनको जाना है इसीलिए नहीं जा रहे, काम की कमी है इसीलिए जा रहे हैं। तो ऑफकोर्स यहां पर कोई बड़ा इंपैक्ट नहीं पड़ता, लेकिन ये भी एक रीजन जरूर है जिसके कारण शेयर प्राइस हमें गिरता हुआ नजर आया। दूसरा जो रीजन है उसके बारे में हम चार्ट्स पर डिस्कस करने ही वाले हैं। लार्सन एंड टुब्रो का लास्ट ट्रेडेड प्राइस है 1359, जो कि 1% के करेक्शन पे अवेलेबल है। दिग्गज कंपनी है, ऑलमोस्ट 2 लाख करोड़ की मार्केट कैप है, 1% से ज्यादा का डिविडेंड यील्ड भी है। इंडस्ट्री का पीई रेशियो 29 है, जबकि लार्सन का 16.62 है। तो मार्केट लीडर होने के बावजूद आपको सस्ते वैल्यूएशन पे मिल रहा है। प्राइस टू बुक रेशियो 2.52 दिखाई देता है। कंपनी के ट्रेंड के बारे में बात करें तो फाइनेंशियल ट्रेंड बहुत ही अच्छा रहा है। जनरली कंस्ट्रक्शन कंपनीज में आपको क्या है, सिमिलर काइंड ऑफ ट्रेंड दिखाई नहीं देता, ऊबड़ खाबड़ दिखाई देता है। जब प्रॉफिट होता है तब तो अच्छा होता है, लेकिन जब नहीं होता तो एकदम ठन ठन गोपाल हो जाता है। लेकिन L&T में ऐसा नहीं है, कंसिस्टेंट परफॉर्मर रहा है।
वन वन लाख करोड़ का रेवेन्यू था 2017 में, जो कि बढ़कर 1.48 हो चुका है। प्रॉफिट भी लगातार बढ़ता जा रहा है, 0.06 लाख करोड़ से बढ़कर 0.1 लाख करोड़ होता हुआ नजर आता है। तो आप समझ सकते हैं कंसिस्टेंट परफॉर्मर रहा है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। तो आप देख सकते हैं चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि 1600 के लेवल पर पहुंचने के बाद वहां से स्टॉक हमें धीमा होता हुआ नजर आया और फिलहाल 1350 के आसपास ऑलरेडी पहुंच चुका है। तो 250 पॉइंट्स का करेक्शन हमें ऑलरेडी यहां पर देखने को मिल चुका है, गिरावट यहां पर होती हुई नजर आई है। तकरीबन दो या तीन महीने हो चुके हैं इतना करेक्शन हमें देखने को मिला। इंडिकेटर्स के बारे में बात करें तो आरएसआई का नंबर 39.49 है, जो कि कंटिन्यूअस वीक ट्रेंड में हमें चलता हुआ नजर आता है, तो स्ट्रेंथ बहुत ही कम हो गई है। मनी फ्लो इंडेक्स के बारे में बात करें तो एमएफआई का नंबर आप देख पाएंगे ओवरसोल्ड कैटेगरी में चला गया था, उसके बाद यहां पर हमें एक रिवर्सल देखने को मिल जाता है। एमएसीडी के बारे में बात करें तो फिलहाल जो क्रॉसओवर चल रहा है, फिलहाल बियरिश क्रॉसओवर बना हुआ है, स्ट्रेंथ की कहीं पर भी हमें यहां पर जोरदार स्ट्रेंथ दिखाई नहीं देता, कमी दिखाई दे रही है। अगर बॉलिंजर बैंड के बारे में बात करें तो यहां पर भी क्लियरली सिचुएशन वही चल रही है, लोअर बैंड के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है, 1347 का लेवल है, मीडियन है 1399 का लेवल और अपर बैंड है 1451 का लेवल। पिवट पॉइंट्स के बारे में अगर चर्चा करें तो जो पिवट लेवल है 1447 का लेवल है। पिवट सपोर्ट के बारे में बात करें तो 1330 का पहला पिवट सपोर्ट बनकर आता है, जहां पर कोशिश कर रहा है स्टॉक कि यहां पर ही सपोर्ट ले ले और वापस तेजी दिखाना है, तो यहां पर तेजी कंटिन्यू रहती हुई नजर आई। ऑल टाइम चार्ट के बारे में बात करें तो यहां पर सिचुएशन आपको क्लियरली दिखाई दे रही है कि स्टॉक ने लॉन्ग टर्म में ऑफकोर्स अच्छा परफॉर्म किया है, लेकिन बीच में जितनी बार स्टॉक को डीप करेक्शन का सामना करना पड़ा है, बहुत बार यहां पर हमें हाई वॉलेटिलिटी देखने को मिलती है, बहुत ही ज्यादा गिरावट स्टॉक में देखने को मिलती है। उसका मेन रीजन यही है कि जो कंस्ट्रक्शन सेक्टर है वहां पर वॉलेटिलिटी ज्यादा ही होती है। फिर भी मेरा मानना है कि L&T उसमें से बेस्ट स्टॉक निकल कर आता है, क्योंकि यहां पर ये कंसिस्टेंट परफॉर्मर रहा है, इसका जो बिजनेस है कंसिस्टेंटली हमें ग्रो करता हुआ नजर आता है। तो यहां पर आप देख पाएंगे जब भी गिरावट होती है तो जनरली ये स्टॉक आपको 100 मंथ्स के ईएमए के आसपास आता हुआ नजर आता है। सिर्फ क्रैश की बात नहीं है, उसके पहले भी कई बार स्टॉक इसी लेवल के आसपास हमें आता हुआ नजर आता है। और दूसरे अगर मूविंग एवरेजेस के बारे में बात करें तो 50 मंथ्स का मूविंग एवरेज भी एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह नजर आता है और फिलहाल ये लेवल कैलकुलेट होकर आता है 1200 के आसपास का लेवल। तो ऐसी सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए, तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, एक रीजन तो मैंने आपको बता दिया कि माइग्रेंट्स अभी शिफ्ट हो रहे हैं, लेकिन ये L&T के लिए कोई बहुत बड़ा पहाड़ वाला रीजन नहीं है जिसके कारण ये स्टॉक इतना करेक्ट हो जाए। इसके अलावा जो मेन रीजन है वो ये है कि स्टॉक ने रेजिस्टेंस फेस किया, पुराने ऑल टाइम हाई के आसपास स्टॉक पहुंच चुका था। आप देख पाएंगे स्टॉक का जो इंपॉर्टेंट लेवल था, पहले भी ये स्टॉक इसके ऊपर नहीं जा पाता था, जाता था तो वहां पर सस्टेन नहीं हो पाता। तो ये दो लेवल है जहां पर स्टॉक ने कई बार रेजिस्टेंस फेस किया और फिलहाल भी उसी लेवल से स्टॉक हमें रीट्रेस करता हुआ नजर आता है, उसी लेवल से स्टॉक हमें वापस गिरता हुआ नजर आ रहा है। तो यही वो लेवल है, यही वो रीजन है जिसके कारण स्टॉक में करेक्शन है वो यहां पर ब्रेकआउट नहीं दिखा पाया, क्योंकि जितनी भी पॉजिटिव चीजें थी सब फैक्टर इन हो चुकी थी। मुझे पता नहीं आपने ध्यान दिया है या नहीं दिया, लेकिन मैंने ये ध्यान दिया था कि स्टॉक में पहले तो यहाँ पर बहुत ही कंसोलिडेशन चला, लेकिन उसके बाद अचानक ही बहुत ही तेजी आ गई। अब ये जब तेजी आई थी कोई बड़ी न्यूज़ तभी नहीं आई थी, लेकिन ये जब तेज़ी हमें एकदम यहाँ पर चल रहा था स्टॉक, ये लेवल पर चल रहा था, उसके बाद भाग रहा था, तब यहाँ पर न्यूज़ आ रही थी कि जो बुलेट ट्रेन का प्रोजेक्ट है L&T को मिला है, अलग अलग प्रोजेक्ट L&T को मिले हैं। तो जब न्यूज़ आई उससे पहले ही सारी चीज़ें कंपनी ने फैक्टर इन करने की कोशिश की थी। अब ये सारी चीज़ें हमें फैक्टर इन ऑलरेडी होती हुई नजर आई थी, तो इसके बाद ज़्यादा तेज़ी स्टॉक में दिखाई नहीं पड़ी। कुछ, अ, यहाँ पर कुछ one twenty, अ, one two five zero या वन थ्री जीरो जीरो के लेवल से स्टॉक हमें सोलह सौ पंद्रह सौ तक जाता हुआ नजर आया, लेकिन अच्छा यहाँ पर उसके बाद बुल रन देखने को नहीं मिला। उसका रीज़न आपके सामने है, क्योंकि जो भी न्यूज़ होती है पहले से ही फैक्टर इन होती हुई नजर आती है। अगर आप share market में पहले से काम करते हैं तो ये तो आपको पता चल ही गया होगा। रिजल्ट अगर अच्छे आते हैं तो शेयर कभी गिर जाता है, रिजल्ट अगर बुरे आते हैं तो शेयर कभी बढ़ जाता है, क्योंकि सब कुछ पहले से फैक्टर इन हमें होता हुआ नजर आता है। तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही हुआ है, तो इसलिए स्टॉक भाग गया था, आठ सौ के लेवल से सोलह सौ तक पहुंच गया था कुछ, तो यहाँ पर करेक्शन भी हमें देखने को मिला, यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग होती हुई नजर आई है। कोई डरने की बात नहीं है, स्टॉक में कोई फंडामेंटल प्रॉब्लम नहीं है, तो घबरा कर पैनिक में आकर यहाँ पर आपको बेचने के बारे में नहीं सोचना चाहिए। अगर आपको इंडिया में इंफ्रास्ट्रक्चर की ग्रोथ नजर आती है तो L&T बेस्ट स्टॉक है जहां पर आप लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करने के बारे में सोच सकते हैं। तो हमारी रणनीति क्या होनी चाहिए, तो जो शॉर्ट टर्म के इन्वेस्टर थे उन्हें मैंने पहले ही बता दिया था कि शेयर वीक हो गया है। इस लेवल के आसपास तकरीबन एक महीने पहले मैंने आपको बताया था कि शेयर में अभी शॉर्ट टर्म के इन्वेस्टर को निकलने के बारे में सोचना चाहिए और ऑलरेडी हंड्रेड पॉइंट्स की गिरावट वहां से देखने को मिली है। तो यहां पर अगर लॉन्ग टर्म के बारे में बात करें तो अभी मेरा मानना है इन्वेस्टिंग करने के बारे में सोचा जा सकता है। लेवल्स के बारे में अगर हम चर्चा करें तो मैं यहां पर वन टू फाइव जीरो पर पसंद करूंगा इन्वेस्ट करना। उससे पहले यहां पर वन थ्री जीरो जीरो एक अच्छा लेवल हो सकता है, लेकिन करंट मार्केट प्राइस में मैं आपको निवेश की राय नहीं दूंगा क्योंकि फिलहाल भी स्टॉक वीक ही दिखाई दे रहा है। यहां पर स्टॉक ने कोई इंपॉर्टेंट सपोर्ट अभी तक नहीं लिया। स्टॉक की आज की कैंडल भी देख लीजिए, कंटिन्यूअसली स्टॉक हमें वीकनेस ही दर्शा रहा है, आरएसआई में भी वीकनेस ही दिखाई पड़ती है और चार्ट्स पर भी हमने देखा जो उसका मेन लेवल है सपोर्ट का लेवल वो वन टू फाइव जीरो के आसपास बनकर आता है। कई बार स्टॉक ने इस जोन में बाइंग हमें एमर्ज होती हुई नजर आई है, तो उस लेवल पर आप खरीदारी के बारे में सोच सकते हैं। तो ओवरऑल स्टॉक अच्छा है, हड़बड़ाने की जरूरत नहीं है, ये तो चलता रहता है। न्यूज़ फ्लो आती है उसके बावजूद शेयर कई बार अच्छा रिएक्ट नहीं करता या फिर बुरा रिएक्ट भी नहीं करता, तो इसमें घबराना नहीं चाहिए। स्टॉक में आपको वैल्यू ढूंढनी चाहिए और वहां पर लॉन्ग टर्म के लिए एक्यूमुलेशन के बारे में सोचना चाहिए। L&T भी काफी अच्छा स्टॉक है और लेवल्स मैंने आपको बता दिए हैं जहां से आप लॉन्ग टर्म के Portfolio में स्टॉक को ऐड करने के बारे में सोच सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.